दोस्तों, अगर आपका भी RSCIT का एग्ज़ाम 21 फरवरी 2021 को है, लेकिन टाइमिंग शॉर्टेज की वजह से न तो आपने RSCIT की बुक्स पढ़ी और न ही आपने किसी कंप्यूटर्स के कोई नोट्स पढ़े और न ही आपने प्रॉपरली किसी इंस्टीट्यूट में जाके कोई क्लास ज्वाइन करी, तो आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए अगर आप RSCIT एग्जाम को पहली बार में पास करना चाहते हो तो। तो दोस्तों, ये वीडियो थोड़ा लेंथी जरूर हो सकता है क्योंकि हम इस वीडियो में RSCIT की बुक्स में से सभी 16 लेसन में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का ये वीडियो हमने तैयार किया है। इसमें 150 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों, ये सभी लेसन को मिला के 150 क्वेश्चन है, तो इसलिए वीडियो थोड़ा लेंथी हो सकता है, लेकिन हर एक के क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको किसी भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, हर क्वेश्चन को आपको केयरफुली देखना है और उसके आंसर को भी ध्यान से देखना है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम फाइनली एग्जाम तक इसी प्रकार के मोस्ट इंपॉर्टेंट के क्वेश्चन लगातार इस चैनल पर अपलोड करते रहेंगे, तो जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये क्वेश्चन वाइज वीडियो। तो दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन, सूचना प्रणाली के कुल कितने भाग होते हैं? तो इसका सही आंसर सी ऑप्शन यानी कि पांच। पांच सूचना प्रणाली के कुल भाग होते हैं। तो दोस्तों, आपको हर क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, हर क्वेश्चन के आंसर को भी आपको ध्यान से देखना है, क्योंकि क्वेश्चन में कई बार इसी टाइप के क्वेश्चन को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके भी पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से कौन सा दूसरी पीढ़ी का मल्टीमीडिया कार्ड है जिसमें डेटा को लॉक व रक्षा करने की क्षमता है? तो इसका सही आंसर सिक्योर डिजिटल कार्ड। तो दोस्तों, इसका शॉर्टकट नाम हो गया एसडी कार्ड। क्वेश्चन नंबर तीन, संख्यात्मक अल्फाबेटिक ऑडियो इमेज किसके प्रकार है? तो इसका सही आंसर डेटा। क्वेश्चन नंबर चार, कंप्यूटर सिस्टम के मुख्य भाग हैं सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, प्रिंटर। यानी कि कंप्यूटर के जो मेन पार्ट होते हैं वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। ये जो प्रिंटर है, अब क्वेश्चन आपके पास इस तरीके से आ सकता है भी प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है, तो प्रिंटर एक आउटपुट का डिवाइस है। Question number five, control alt key को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर कॉम्बिनेशन की, यानी कि कॉम्बिनेशन की एल्ट और कंट्रोल को कॉम्बिनेशन की कह सकते हैं। तो क्वेश्चन आपको इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है भी निम्न में से कॉम्बिनेशन की की किसको कॉम्बिनेशन की बोला जा सकता है? तो इसमें आपके option control, alt, space bar, F one, F four या इंटर के बटन आपको की के बारे में पूछा जा सकता है। तो आपको इस बात का पता होना चाहिए भी कंट्रोल और अल्ट है जो कॉम्बिनेशन की होती है। क्वेश्चन नंबर छह, ग्राफिक टेबलेट में से किस पेन का इस्तेमाल होता है? तो सही आंसर इसका स्पेशल पेन। क्वेश्चन नंबर सात, एक वस्तु को मशीन द्वारा विशिष्ट रूप से पहचानने का तरीका है। तो इसका सही आंसर है बारकोड। क्वेश्चन नंबर आठ, barcode, OCR, OMR, keyboard, mouse webcam निम्न में से किसके उदाहरण है? तो इसका सही आंसर इनपुट डिवाइस। तो क्वेश्चन को इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है भी निम्न में से किसी दो इनपुट डिवाइस के उदाहरण बताओ। तो ऑप्शन आपके पास प्रिंटर हो सकता है, मॉनिटर हो सकता है, वेबकैम हो सकता है, ओसीआर, बारकोड हो सकता है। तो आपको इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी होनी चाहिए। Question number nine, impact printer किस प्रकार का प्रिंटर है? तो ऑप्शन ए और बी दोनों, यानी कि लाइन प्रिंटर और करेक्टर प्रिंटर। क्वेश्चन नंबर दस, लोगों की बड़ी संख्या के लिए कंप्यूटर आउटपुट प्रदर्शित करने व मीटिंग्स को कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए उपयोग में किया जाता है। तो सही आंसर इसका मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर को, जिसकी बड़ी स्क्रीन को किसी भी चीज को प्रेजेंटेशन देने के लिए मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर का उपयोग होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, टेलीफोन लाइनों पर प्राप्त एनालॉग संकेतों को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करता है, उसे क्या कहते हैं? मोडेम। क्वेश्चन नंबर बारह, कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन से क्या मतलब होता है? प्रोसेसेस विनिर्देश, मेमोरी क्षमता, हार्ड डिस्क स्पेसिफिकेशन। तो यानी कि ये सभी ऑप्शन है जो कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड होता है। तो दोस्तों वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना ताकि हर स्टूडेंट इसका फायदा उठा सके। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा संग्रहण युक्ति नहीं है? तो सही आंसर सीपीयू, यानी कि सीपीयू में किसी भी टाइप के हम संग्रहण नहीं कर सकते। बाकी हार्ड डिस्क में हम स्टोरेज कर सकते हैं, डीवीडी में स्टोरेज कर सकते हैं, फ्लॉपी डिस्क में हम स्टोरेज कर सकते हैं, लेकिन सीपीयू में स्टोरेज नहीं होता। क्वेश्चन नंबर चौदह, ऑपरेटिंग प्रणाली जब एक साथ एक से अधिक अनुप्रयोग पर कार्य करता है वह योग्यता कहलाती है मल्टीटास्किंग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कंट्रोल पैनल विंडोज टेन में अपीयरेंस और पर्सनलाइजेशन कंप्यूटर सेटिंग में उपयोगकर्ता को स्क्रीन रेजुलेशन और रंग गुणवत्ता बदलने की अनुमति देता है, बिल्कुल सही है। उपयोगकर्ता को डेस्कटॉप पृष्ठभूमि पर अपनी पसंद की तस्वीर बदलने की अनुमति देता है, यह भी बिल्कुल सही है। उपयोगकर्ता को स्क्रीन सेवर को बदलने या असक्षम करने की अनुमति देता है, बिल्कुल सही। यानी कि सभी ऑप्शन ये कंट्रोल पैनल में अपीयरेंस और पर्सनलाइज कंप्यूटर सेटिंग में ऑप्शन होते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह, मॉनिटर में रिफ्रेश दर किसमें मापा जाता है? तो सही आंसर इसका हर्ट्ज में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सबसे ज़्यादा प्रचलित ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़। क्वेश्चन नंबर अठारह, एक बिट कंप्यूटर एक समय में कितने बाइट अभिगमन कर सकता है, जबकि एक चौंसठ बिट वर्ड कंप्यूटर एक समय में बाइट अभिगमन कर सकता है? तो सही आंसर इसका 4.8, यानी कि 32 बिट एक समय में कितने बाइट अभिगमन कर सकता है, जबकि चौंसठ बिट कंप्यूटर में एक समय पर बाइट अभिगमन करता है, तो 4.8 बिट्स पे यह वर्क करता है। क्वेश्चन नंबर 19, प्रोसेसर को व्यक्त करने वाले प्रोग्राम को पहचानने वाली यूटिलिटी का नाम क्या है? तो सही आंसर इसका टास्क मैनेजर। क्वेश्चन नंबर 20, अगर एक कंप्यूटर में से एक से अधिक प्रोसेसर है तो उसे क्या कहेंगे? सही आंसर इसका मल्टी प्रोसेसर। क्वेश्चन नंबर 21, कीबोर्ड और अन्य कोई डिवाइस पर स्थित स्टार्ट बटन को प्रेस करके ओपन किया जा सकता है, तो उसका सही answer start menu. Question number 22, computer में एक इंटरनेट कनेक्शन पाने के लिए आवश्यकता होती है इंटरनेट सेवा प्रदाता, मोडेम या सॉफ्टवेयर, यानी कि इंटरनेट जो सर्विस प्रोवाइडर है उसकी भी जरूरत पड़ेगी और उसके चलाने के लिए हमें मोडेम की भी आवश्यकता होती है। तो यानी कि ए और बी दोनों ऑप्शन इसके सही है। क्वेश्चन नंबर तेईस, टेलीफोन लाइनों में जानकारी संचारित होती है, तो सही आंसर इसका इंफॉर्मेशन एनालॉग फॉर्म के जरिए टेलीफोन लाइनों में जानकारी है जो संचारित होती है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही आंसर वर्ल्ड वाइड वेब। दोस्तों ये इंटरनेट से रिलेटेड क्वेश्चन है। जब भी हम कोई वेबसाइट लगाते हैं तो हमें डब्ल्यू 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 हमें लगाना पड़ता है, तो उसके डब्ल्यू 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 का पूरा नाम होता है world wide web. Question number पच्चीस, डीएसएल। तो दोस्तों इसमें आप देखते हो डीएसएल का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है, तो फुल फॉर्म इसका होगा डिजिटल सब्सक्राइब लाइन, यानी कि डीएसएल का फुल फॉर्म। तो डीएसएल सेवा किस प्रकार का कनेक्शन का प्रयोग करती है जो इसे डायलअप से अधिक तेज बनाता है? तो सही आंसर इसका ब्रॉडबैंड। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, सबसे लोकप्रिय ब्राउजर कौन सा है? तो सही आंसर इसका गूगल क्रोम। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, आज का ईमेल सिस्टम किस मॉडल पर कार्य करता है? तो सही आंसर इसका स्टोर व फॉरवर्ड पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ईमेल में सीसी का अर्थ होता है, तो सही आंसर इसका कार्बन कॉपी। तो दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन RSCIT एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। अब जो कि 31 जनवरी 2021 का एग्जाम हो तो उसमें पूछा था ईमेल में बीसीसी का क्या अर्थ होता है, तो उसका सही आंसर था ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो सीसी का अर्थ हो गया ओनली कार्बन कॉपी।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, राजस्थान सरकार और इसके विभागों के लिए एक विशेष रूप से उपलब्ध उपयोगी और सूचनात्मक वेबसाइट है। तो www.rajasthan.gov ये भी बिल्कुल सही साइट है। www.rtrajasthan.nic ये भी इसकी सही है, यानी कि उपरोक्त सभी, ये सारी जो है डी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर तीस, एक ओपन सोर्स इंफॉर्मेशन स्पेस है जहां डॉक्यूमेंट एवं बाकी वेब रिसोर्स को उनके यूआरएल द्वारा पहचाना जाता है। तो इसका सही आंसर वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि एक वर्ल्ड वाइड एक ओपन सोर्स है जिसके डॉक्यूमेंट के बाकी रिसोर्स उसके यूआरएल द्वारा पहचान किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, जब आप कोई एड्रेस टाइप करते हैं जैसे H T P W W dot smart dot O R G, तो यहाँ पर डॉट ओ आर जी का क्या अर्थ है? तो डॉट ओ आर जी यानी कि किस टाइप के डोमेन को इंडिकेट करता है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑर्गेनाइजेशनल वेबसाइट को। अगर यहाँ पे डॉट कॉम होएगा तो वो कॉमर्शियली वेबसाइट को इंडिकेट करता है। अगर यहाँ पर डॉट ई डी यू लिखा होगा तो वो एक एजुकेशनली वेबसाइट को दिखाता है। तो हमें इस डोमेन नेम को सभी पता होना चाहिए भी डॉट ओ आर जी यानी कि ऑर्गेनाइजेशनल वेबसाइट, डॉट कॉम यानी कि commercial website, dot E D U यानी कि एजुकेशनली वेबसाइट। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, इंटरनेट पर भेजी गई सूचनाओं को किस प्रकार के टुकड़ों में विभाजित किया जाता है? तो इसका सही आंसर पैकेट के रूप में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, dot G O V, dot E D U, dot M I L, dot net extension को कहते हैं डोमेन कोड, यानी कि ये जो बिल्कुल डॉट के बाद में dot G O V, dot com वगैरह होते हैं, सब ये डोमेन कोड होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, स्पैम होते हैं यानी कि अनचाहे संदेश। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्न में से किसके माध्यम से इंटरनेट पर कंप्यूटर विशिष्ट रूप से पहचाना जाता है? तो सही आंसर इसका आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस यानी कि हर एक कंप्यूटर का एक एड्रेस होता है, जैसे कि हम कह सकते हैं, जैसे कि हम हर क्लास में हर स्टूडेंट का एक रोल नंबर होता है, वो उस रोल नंबर से पहचाना जाता है। तो इस तरीके से हर कंप्यूटर एक है जो आईपी एड्रेस के थ्रू, चाहे वो आपका मोबाइल फ़ोन है वो भी आपके आईपी एड्रेस से थ्रू ही ट्रेस होता है, और आपका जो सिस्टम होता है वो भी एक तरीके से आईपी एड्रेस से ही ट्रेस होता है। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस, इसमें से कौन सा प्रोटोकॉल का प्रयोग इंटरनेट के माध्यम से फाइल को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है? तो सही आंसर इसका एस एफ टी पी, यानी कि एस टी पी प्रोटोकॉल का उपयोग करके हम फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एम एस वर्ड से संबंधित नहीं है?
Clip art, header and footer, bookmark व हाइपरलिंक या प्रेजेंटेशन। तो सही आंसर इसका प्रेजेंटेशन यानी कि एम एस वर्ड से संबंधित नहीं है। प्रेजेंटेशन एक माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट से रिलेटेड रखता है। तो सही आंसर इसका प्रेजेंटेशन यानी कि प्रेजेंटेशन का जो वर्ड होता है वो एम एस वर्ड में कहीं यूज नहीं होता। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, ईमेल भेजने के दौरान प्राप्तकर्ता ईमेल पता में डाला जाता है, ओनली टू, बीसीसी या सीसी। तो यानी कि ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, स्काइप क्या है? वीडियो कॉलिंग और मैसेजिंग सिस्टम। क्वेश्चन नंबर चालीस, भामाशाह योजना का उद्देश्य है महिला सशक्तिकरण, प्रभावी सेवा वितरण या वित्तीय समावेशन। यानी कि ये सभी ऑप्शन भामाशाह योजना का उद्देश्य है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, क्रेडिट कार्ड नंबर कितने अक्षरों का होता है? तो इसका सही आंसर सोलह अंकों का। क्वेश्चन नंबर 42, सीवीवी सुरक्षा कोड कितने अक्षरों का होता है? तो सही आंसर इसका तीन अक्षरों का। यानी कि जो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से रिलेटेड जो सिक्योरिटी पर्पज वास्ते जो हमें कोड मिलता है वो तीन अक्षरों का होता है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस, एक पीओएस टर्मिनल आमतौर पर किस तरह के कार्ड से भुगतान की सुविधा देता है? डेबिट कार्ड की भी देता है और क्रेडिट कार्ड भी देता है, यानी कि ए और बी ऑप्शन इसके सही है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, पीएमजेडीवाई प्रधानमंत्री जन धन योजना खाते को खोलने के लिए कितनी न्यूनतम राशि आवश्यक है? तो जीरो बैलेंस पे इसका अकाउंट है जो ओपन होता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी का उपयोग कब किया जाता है? तो सही आंसर इसका पैसा भेजने के लिए। क्वेश्चन नंबर 46, निम्न में से कौन सा मोबाइल वैलेट का उदाहरण नहीं है? तो सही आंसर इसका क्रेडिट कार्ड। तो दोस्तों ये क्वेश्चन 31 जनवरी 2021 के एग्जाम में भी पूछा गया था, तो ये सही आंसर इसका क्रेडिट कार्ड होएगा। यानी कि क्रेडिट कार्ड एक मोबाइल वैलेट का उदाहरण नहीं है, यानी कि क्रेडिट कार्ड एक तरीके का कोई ऐप नहीं है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्न में से कौन सी गैर वोलेटाइल स्मृति है? तो रोम सही आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर 48, एसएनएस का पूरा नाम क्या है? तो सही आंसर इसका social networking service. Question number 49, SSO बनाते समय सत्यापन किसके द्वारा किया जाता है? बायोमेट्रिक या ओटीपी, यानी कि इन दोनों ऑप्शन के थ्रू हम एसएसओ का वेरिफिकेशन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 50, नागरिक ऑनलाइन माध्यम से विश्वविद्यालय के शुल्क का भुगतान कैसे कर सकते हैं? ई मित्र के थ्रू भी कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी पोर्टल पे जाके भी कर सकते हैं, सिंगल साइन ऑन आईडी के थ्रू भी कर सकते हैं, यानी कि इन सभी ऑप्शन के थ्रू हम इसका जो यूनिवर्सिटी की जो फीस का भुगतान हम कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारतीय रेल सेवा की ऑथराइज्ड वेबसाइट है, तो सही आंसर इसका आईआरसीटीसी, क्योंकि इसमें सभी जो ऑप्शन आते हैं वो लगभग मिलते जुलते हैं, इसलिए मैं बिल्कुल ध्यान से देखना है आईआरसीटीसी, यानी कि भारतीय रेल सेवा की एक ऑथराइज्ड ऑफिशियली वेबसाइट है। क्वेश्चन नंबर बावन, मोबाइल में लोकेशन सेवा प्रदान करता है, तो सही आंसर इसका जीपीएस ओपन ऑप्शन के थ्रू मोबाइल की लोकेशन ओपन होती है। हमें किसी भी डिवाइस से किसी भी प्रोडक्ट में अगर जीपीएस लगा तो उसकी लोकेशन हमें पता चलती है, यानी कि जीपीएस से लोकेशन सेवा में मिलती है। क्वेश्चन नंबर तिरपन, डीओआईटी राजस्थान सरकार से संबंधित ऐप्स इंस्टॉल करने के लिए किसके लिए करेंगे? राज ऐप केंद्र। क्वेश्चन नंबर चौपन, एक डॉक्यूमेंट को अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग फाइल नेम और अलग-अलग फॉर्मेट में सेव करने के लिए कौन सी कमांड का प्रयोग करते हैं? तो सही आंसर इसका सेव एज, यानी कि सेव से हम जो प्रेजेंट टाइम में हमारे पास ओपन है उसे हम सेव कर सकते हैं, और सेव एज से जो प्रेजेंट टाइम में हमारे पास फाइल ओपन है उसे किसी अलग डिफरेंट लोकेशन पर सेव करने के लिए या डिफरेंट नाम से सेव करने के लिए डिफरेंट फॉर्मेट में के लिए, जैसे कोई हमें, जैसे मान लीजिए हम एस वर्ड हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें डॉक्यूमेंट से, वर्ड डॉक्यूमेंट से संबंधित पीडीएफ से या वेब पेज से या जेपीजी में किसी भी टाइप में हमें ट्रांसफ़र करनी हो फाइल को, तो सेव एज का हमें यूज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन, वर्ड 2010 में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट होता है, यानी कि कैलिब्री। डिफ़ॉल्ट फॉन्ट का मतलब कि जब भी हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऐप को ओपन करेंगे तो जो स्टार्टिंग में बाय डिफ़ॉल्ट जो ऐप होता है वो कैलिब्री ही होता है। बाकी अदर जो फॉन्ट होते हैं ये उस लिस्ट में ऐड होते हैं जिसे हम अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये कैलिब्री फॉन्ट ही होता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट में प्रथम स्थान पर जाने के लिए कौन सी कुंजी का प्रयोग होता है? तो सही आंसर इसका कंट्रोल प्लस होम, यानी कि एम एस वर्ड में हम किसी लास्ट पेज पर हैं और हमें फर्स्ट पेज पे जाना हो तो कंट्रोल प्लस होम पेज करेंगे तो हम फर्स्ट पेज पर चले जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, एम एस वर्ड 2010 में रिबन की श्रृंखला में बने होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? टैब्स। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में कौन सी कुंजी समूह का प्रयोग वर्ड प्रोसेसर में टेक्स्ट को सबस्क्रिप्ट करने के लिए किया जाता है? तो सही आंसर कंट्रोल प्लस इक्वल का निशान। Question number 59, MS Word में डिफॉल्ट व्यू होता है, तो प्रिंट लेआउट व्यू होता होता है वो एम एस वर्ड में बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक होता है। क्वेश्चन नंबर 60, एक वर्कशीट में कुल रो और कॉलम की या पंक्तियां होती है, तो एक वर्कशीट में दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ पिचहत्तर रो और सोलह हजार तीन सौ चौरासी जो कॉलम होते हैं।
Question number sixty one, data point की वास्तविक वैल्यू कहलाती है। तो सही आंसर इसका डाटा लेबल। तो दोस्तों इसलिए हमें क्वेश्चन को भी ध्यान से देखना है और आंसर को भी ध्यान से देखना है। क्वेश्चन नंबर 62, सूत्र वो समीकरण है जो कि आप वर्कशीट में वैल्यूज पर गणना का प्रदर्शन कर सकते हैं। तो एडिशन का भी हम यूज कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन का भी हम यूज कर सकते हैं और सब्सट्रैक्शन का भी यूज हम कर सकते हैं। यानी कि उपरोक्त सभी सभी ऑप्शन है जो वर्कशीट में वैल्यूज की गणना के लिए हम उपयोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 63, कौन सा चार्ट समय के बढ़ते जो मान के साथ रुझान को आदर्श रूप में दिखाता है और जो नियमित समय अंतराल में हॉरिजॉन्टल या एक्स पर प्लॉट किए जाते हैं, यानी कि कॉलम चार्ट इसका सही आंसर होएगा। Question number 64, M S Excel में सभी फॉर्मूले शुरू होते हैं इक्वल के निशान से, यानी कि जब भी हमें कोई फॉर्मूला चालू करना हो तो सबसे पहले हमें ये इक्वल यानी कि बराबर का निशान हमें लगाना पड़ता है उस सेल में, उसके बाद में हमें फॉर्मूला टाइप करना पड़ता है। Question number 65, M S Excel 2010 निम्न में से किस चार्ट में केवल एक चार्ट डेटा श्रृंखला होती है और सभी मान सकारात्मक होने चाहिए? तो सही आंसर इसका pie chart. Question number 66, presentation में चयनित या कॉलम स्लाइड को छुपाने के लिए हम हाइड स्लाइड के ऑप्शन का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 67, एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज करने पर डिस्प्ले के लिए एक अप्लाइड इफेक्ट होता है, उसे हम कहते हैं slide transaction, slide transition. Question number 68, animation के संदर्भ में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2010 के एक ट्रिगर है। तो सही आंसर इसका एक स्लाइड पर एक आइटम जो क्लिक होने पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर 69, पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में हाइपरलिंक को डालने के लिए संक्षिप्त कुंजी का प्रयोग होता है। तो सही आंसर इसका control plus K. Question number 70, निम्न में से एक सुरक्षित पासवर्ड माना जाता है। तो ए बी सी डी यानी कि सुरक्षित पासवर्ड वो माना जाता है जिसमें कैपिटल लेटर भी हो, स्पेशल कैरेक्टर भी हो और न्यूमेरिक संख्या भी हो। तो जिस तरीके आप सी ऑप्शन देख रहे हो, अब इसके अंदर हमारे अक्षर भी हैं जिसके अंदर कुछ कैपिटल में भी है, कुछ स्मॉल में भी है और स्पेशल कैरेक्टर का भी इसमें यूज किया गया है, जैसे एट the rate है, हेड है, डॉलर का निशान है और उसके बाद में न्यूमेरिक संख्या 0 से लेकर 9 का भी यूज किया जाता है। यानी कि एक इस तरीके का जो पासवर्ड है एक सुरक्षित पासवर्ड माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 71, H T T P S में एस का अर्थ होता है, तो यानी कि सिक्योर, यानी कि ऐसी वेबसाइट जहाँ पे एस लगा होता है वो सिक्योर वेबसाइट मानी जाती है, जो, जो कि H T T P S से स्टार्ट होती है।
क्वेश्चन नंबर बहत्तर, एम एस आउटलुक 2010 ज़्यादातर उपयोग किया जाता है ऑफिस के लिए या बिजनेस के लिए, यानी कि ए और बी दोनों ऑप्शन सही है। ऑफिस के लिए भी यूज होता है और बिजनेस के लिए भी यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 73, विंडो 10 पर फाइल और फोल्डर को लॉक करने में आपकी कौन सी एप्लीकेशन मदद करती है? तो सही आंसर इसका folder lock. Question number 74, window 10 में किस फंक्शन के द्वारा सीडी डीवीडी को किसी तीसरे सॉफ्टवेयर के बिना बर्निंग कर सकते हैं? तो सही आंसर इसका डिस्क बर्निंग फंक्शन के द्वारा। Question number 75, Microsoft Office picture manager है, तो सही आंसर इसका मूल तस्वीर प्रबंध सॉफ्टवेयर। क्वेश्चन नंबर 76, निम्न में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम की विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम की विशेषता नहीं है? तो सोचने की जो क्षमता है वो कंप्यूटर की एक विशेषता नहीं है। बाकी स्पीड है जो कंप्यूटर की विशेषता है, एक्यूरेसी भी है और विविधता भी कंप्यूटर की एक विशेषता है, लेकिन सोचने की क्षमता जो कंप्यूटर की विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 77, पहली जनरेशन कंप्यूटर के मुख्य कंपोनेंट क्या थे? तो वैक्यूम ट्यूब और वाल्स, ये प्रथम जनरेशन के जो कंप्यूटर थे उनके मेन कंपोनेंट थे। क्वेश्चन नंबर 78, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर के दो मुख्य प्रकार हैं? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर और application software. Question number 79, keyboard निम्न में से किसका उदाहरण है? तो सही आंसर इसका इनपुट डिवाइस का। अगर इसकी जगह आ जाए भी प्रिंटर किसका उदाहरण है तो वो एक आउटपुट का होगा। अगर माउस का पूछा जाए भी माउस किस प्रकार का उदाहरण है तो वो भी इनपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर 80, प्रिंटर निम्न में से किसका उदाहरण है? तो ये आउटपुट का उदाहरण है, यानी कि आउटपुट डिवाइस, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर 81, ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसका प्रयोग रैम द्वारा अधिक प्रयोग में आने वाली सूचना को संग्रहित करने के लिए किया जाता है? तो सही आंसर इसका कैश मेमोरी। क्वेश्चन नंबर 82, निम्न में से कौन सी मेमोरी अस्थिर प्रकृति की है? यानी कि रैम जो एक जो मेमोरी आती है वो अस्थिर की प्रकृति होती है, यानी कि इसके अंदर जब तक इसमें मतलब आपका लाइट रहेगा तब तक इसमें जो आपका डाटा वो सेव रहता है, अदरवाइज ये डाटा को डिलीट कर देता है, इसलिए मेमोरी है जो अस्थिर प्रकृति की है, इसमें कोई स्थिर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 83, डब्ल्यू आर एम की फुल फॉर्म क्या है? तो सही answer write once read many. Question number 84, निम्न में से कौन सा एक डेटा भंडारण डिवाइस है? तो हार्ड ड्राइव एक डेटा भंडारण डिवाइस है।
अगर आपके पास हार्ड ड्राइव के बजाय पेन ड्राइव ऑप्शन आ जाए या डीवीडी आ जाए तो भी हम अगर इन तीन ऑप्शन के अलावा पेन ड्राइव ऑप्शन है तो भी वो सही हो सकता है, हार्ड ड्राइव है वो भी सही है, या डीवीडी ऑप्शन आ जाए तो भी सही माना जाएगा, यानी कि जिसमें हम डेटा को स्टोरेज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 85, कॉर्टाना को किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है? यानी कि सर्च बॉक्स की तरह कॉर्टाना का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 86, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है जो ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये एक तरीके का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्वेश्चन नंबर 87, आपके द्वारा डिलीट किए गए फाइल्स या फोल्डर को टेम्परेरी रूप से स्टोर करता है, तो ये रिसाइकिल बिन में जब हम किसी फाइल को डिलीट करते हैं टेम्परेरी रूप से तो वो एक रिसाइकिल बिन में जाके हमारा डाटा वहाँ पे चला जाता है, तो जिसे हमें एक बार जरूरत पड़ने पे रिस्टोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 88, निम्न में से आप विंडो स्टोर से क्या कर सकते हैं? ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, गेम डाउनलोड कर सकते हैं, उपरोक्त सभी, यानी कि सभी ऑप्शन हम विंडो स्टोर से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 89, एक लोकप्रिय चैटिंग सेवा को कहा जाता है, तो सही answer internet relay chat. Question number 90, किसी विषय पर सर्च करते समय का उपयोग करते समय जो सूचना प्राप्त होती है वह डेटाबेस इसी संरचना में व्यवस्थित होती है, तो सही ऑप्शन इसका सर्च इंजन, यानी कि किसी विषय पर सर्च करते समय सर्च इंजन का उपयोग किया जाता है किसी सूचना को प्राप्त करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 91, किसी को ईमेल भेजने के लिए आपको उसका ईमेल एड्रेस जानना जरूरी है, यानी कि सही ऑप्शन इसका C option email address. Question number 92, एक पूर्ण ईमेल संदेश के तीन बुनियादी अंश है, तो सही ऑप्शन उपयोगकर्ता का नाम, डोमेन का नाम और उसका domain code. Question number 93, dot G O V dot E D U dot M I L dot N eight वगैरह एक्सटेंस को कहते हैं domain codes. Question number 94, एक फाइल जो एक ईमेल के साथ जुड़कर जाती है उसे हम कहते हैं attachment. Question number 95, internet पर भेजी गई सूचनाओं को किस प्रकार के टुकड़ों में विभाजित किया जाता है? तो सही आंसर इसका पैकेट के रूप में। 96, ऑनलाइन डिजिटल भुगतान के माध्यम है, डेबिट कार्ड के थ्रू भी हम भुगतान कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, यानी कि हम सभी प्लेटफॉर्म के थ्रू हम डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन 97, निम्नलिखित में से कौन सा लाभ पीएमजे, पीएमजेडीवाई से जुड़ा, यानी कि प्रधानमंत्री जन धन योजना से जुड़ा है? तो पाँच हजार रुपये तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा, एक लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर या तीस हजार रुपये का बीमा, जीवन बीमा कवर। तो उपरोक्त सभी, यानी कि सभी ऑप्शन एक प्रधानमंत्री जन धन योजना से जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन 98, निम्न में से कौन सा मोबाइल वैलेट का उदाहरण नहीं है? तो सही ऑप्शन इसका क्रेडिट कार्ड। क्वेश्चन 99, ई लर्निंग ऑनलाइन शिक्षा में आपको पाठ्य सामग्री किन विकल्प में मिलती है या मिल सकती है? तो आपको डॉक्यूमेंट में मिल सकती है, पीडीएफ भी हो सकती है, वो जेपीजी भी हो सकती है, स्लाइड भी हो सकती है, प्रेजेंटेशन स्लाइड भी हो सकती है, वीडियो भी हो सकता है, यानी कि सभी ऑप्शन के थ्रू में ऑनलाइन हमें अगर स्टडी करनी हो तो ये सारे विकल्प हमारे पास रहते हैं स्टडी मटेरियल को इकट्ठा करने के लिए। Question number hundred, cloud storage platform का उदाहरण क्या है? तो Microsoft one drive, Google drive या ड्रॉपबॉक्स, यानी कि सभी ऑप्शन है ये हमारे क्लाउड स्टोरेज के प्लेटफॉर्म है। क्वेश्चन नंबर 101, रोजगार और आजीविका पोर्टल का क्या लाभ है? नौकरी तलाशने वालों को विभिन्न स्वयं रोजगार के बारे में जानकारी एकत्र और प्रसारित करना, S C, S T, O B C, दिव्यांग महिला, कमजोर वर्ग के नौकरी चाहने वालों की सहायता के लिए विशेष योजना बनाना या बेरोजगार को रोजगार देना या उपरोक्त सभी, यानी कि सभी ऑप्शन है जो रोजगार और आजीविका पोर्टल से सुविधा हम ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 102, राजस्थान सरकार द्वारा शुरू किए गए ई बाजार का सही यूआरएल क्या है, यानी कि इसकी सही वेबसाइट क्या है? तो इसकी सही वेबसाइट है ऑप्शन ए, यानी कि H T T P W W dot e bazaar dot Rajasthan dot G O V dot I N, यानी कि सही इसकी ऑफिशियली वेबसाइट यही है। क्वेश्चन नंबर 103, ई कॉमर्स के प्रकार हैं B to B, B to C या सी टू सी, यानी कि सभी ऑप्शन है जो ई कॉमर्स के टाइप हैं। क्वेश्चन नंबर 104, निम्न में से क्या ई गवर्नेंस आधारित सेवाओं के लाभ है? तो ट्रांसपेरेंसी भी ई गवर्नेंस की एक सेवा है, अकाउंटेबिलिटी भी है और स्पीड भी, यानी कि सभी ऑप्शन है जो कि ई गवर्नेंस की आधारित सेवा के हम फैसिलिटी है, सभी का लाभ हम ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 105, जी टू सी ई गवर्नेंस में G T G to सी का पूरा नाम क्या है? तो क्वेश्चन में ये भी पूछा जा सकता है ओनली भी जी टू सी का पूरा नाम क्या है, तो सही आंसर इसका government to citizen. Question number 106, G to C एक गवर्नेंस का उदाहरण है, तो सही आंसर का lease of residential land. Question number 107, E P D S का पूरा नाम क्या है? तो सही answer e public distribution system. Question number 108, e Mitra model किस तरह के ई गवर्नेंस का इस्तेमाल करता है? तो सही आंसर इसका जी टू सी और बी टू सी, यानी कि इन दोनों तरीके के ऑप्शन को मॉडल को ई मित्रा जो ई गवर्नेंस में इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 109, राजनेट में कनेक्टिविटी हेतु किस तरीके का इस्तेमाल किया जाता है? सैटेलाइट, लेन, स्वान या सभी, यानी कि इन सभी ऑप्शन का हम राजनेट में कनेक्टिविटी के लिए यूज कर सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 110, एसएसओ का पूर्ण नाम क्या है? तो सही answer single sign on. Question number 111, निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा एसएसओ लॉगिन में उपलब्ध नहीं है? तो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट, यानी कि ये एक एसएसओ का पार्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 112, राज्य सरकार का कौन सा विभाग ईपीडीएस पोर्टल संचालित करता है? तो सही answer food and civil supplies department. Question number 113, Bhamashah योजना के संदर्भ में डीबीटी का पूरा नाम क्या है? तो सही आंसर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, यानी कि डीबीटी का पूरा नाम डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है। क्वेश्चन नंबर 114, इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि आयकर रिटर्न क्या है? यानी कि एक ये प्रमाण है कि आपने अपने इनकम टैक्स का भुगतान किया है। क्वेश्चन नंबर 115, भी website H T T P S W W dot I R C T C dot C O D online प्राप्त किया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन हमारे पास पहले भी आया था, यानी कि इसका, इसका ऑप्शन 115 नंबर का जो सही ऑप्शन है वो है ट्रेन टिकट, यानी कि आईआरसीटीसी एक रेल विभाग की वेबसाइट है। तो इसके हम क्वेश्चन से पता चल रहा है भी से ऑनलाइन प्राप्त किया जा सकता है, तो ट्रेन टिकट इस वेबसाइट से हम जनरेट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 116, जीपीएस का पूरा नाम क्या है? तो global positioning system. Question number 117, mobile hotspot क्या करता है? तो सही आंसर एक अन्य उपकरणों के साथ शेयर करने की अनुमति देता है। क्वेश्चन नंबर 118, यह कौन सा ऐप है? यानी कि अगर इस तरीके का लोगो हमारे पास आए, इस तरीके का चित्र हमारे पास आए, तो ये किस टाइप का ऐप है? तो सही आंसर इसका राजस्थान संपर्क ऐप, यानी कि राजस्थान संपर्क ऐप का ये लोगो है। क्वेश्चन नंबर 119, एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित होता है। तो सही आंसर टेबल ऑफ कंटेंट का। क्वेश्चन नंबर 120, कट कमांड के इस्तेमाल से डॉक्यूमेंट पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो सही आंसर इसका जो सिलेक्टेड टेक्स्ट होंगे, जो ग्राफिक्स हम सेलेक्ट कर रहे हैं, अगर उस पर हम कट की कमांड लगाते हैं उसको सेलेक्ट करके, तो वो ग्राफिक्स और वो टेक्स्ट है वो अपने स्थान से हट जाते हैं, यानी कि रिमूव हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 121, Times New Romans, Arial Black, Calibri क्या है? तो सही आंसर इसका ये फॉन्ट्स है। क्वेश्चन नंबर 122, निम्न में से किसका उपयोग करके आप टीओसी के लिए टेक्स्ट को मार्क कर सकते हैं? तो आउटलाइन लेवल्स भी हो सकता है, हेडिंग स्टाइल भी हो सकता है, कस्टम स्टाइल भी हो सकता है, ऑल ऑफ this, यानी कि ये सभी ऑप्शन हो सकते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 123, एक्सेल 2003, एक्सेल 2007, एक्सेल 2010 का सही एक्सटेंशन फाइल है। तो 2003 का जो था वो डॉट एक्स एल एस था, उसके बाद में 2007 का एक्स एल एस एक्स आया, फिर 2010 का भी एक्स एल एस एक्स है, यानी कि 2007 और 2010 का एक्सटेंशन नेम है बिल्कुल सेम है। तो इसका सही आंसर बन जाएगा X L S, X L S X और एक्स एल एस एक्स, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 124, एक्सेल में शॉर्ट ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? तो सही आंसर इसका डेटा मेन्यू में। क्वेश्चन नंबर 125, यदि आपने गलती से कोई स्लाइड डिलीट कर दी तो उसे वापस लाने के लिए क्या करना होगा? तो हम अंडू बटन दबाएंगे या control plus Z button press करेंगे या फिर एप्लीकेशन को बंद कर देंगे। तो हमें अगर कोई डिलीट गलती से हो जाए तो हमें अंडू बटन पे भी हम प्रेस कर सकते हैं या फिर कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करेंगे, या हम दोनों ऑप्शन के थ्रू भी इसको डाटा को वापस ला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 126, एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले के लिए अप्लाइड इफेक्ट है। तो सही आंसर इसका स्लाइड ट्रांजिशन। क्वेश्चन नंबर 127, किस टैब से आप पिक्चर, टेक्स्ट, बॉक्स, चार्ट आदि इंसर्ट कर सकते हैं? तो सही आंसर इसका इंसर्ट टैब का यूज करके। क्वेश्चन नंबर 128, किस प्रकार के साइबर अटैक में आप आपसे आपकी जानकारी मांगी जाती है जिसकी आपके पासवर्ड, जन्मतिथि या पिन इत्यादि? तो सही आंसर इसका फिशिंग एक साइबर अटैक है जिसमें आपकी जानकारी ये मांगी जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 129, निम्न में से कौन सा मेलवेयर का उदाहरण है? तो स्पाईवेयर भी है, वायरस भी है, ट्रोजन हॉर्स भी है, तो यानी कि सभी ऑप्शन एक ये मेलवेयर के एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर 130, निम्न में से किस प्रकार की वेबसाइट पर अपनी व्यक्तिगत जानकारी दर्ज नहीं करनी चाहिए? तो सही ऑप्शन इसका भी जिस वेबसाइट में पैडलॉक नहीं होता वह जिस वेबसाइट के एड्रेस की शुरुआत में एच टी टी पी एस नहीं होता, यानी कि बहुत सारी ऐसी वेबसाइट होती है जो एच टी टी पी से स्टार्ट होती है, जहाँ पे एस नहीं होता वहाँ पर अपनी जो पर्सनली इंफॉर्मेशन है वो नहीं देनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 131, निम्न में से कौन सा मेलवेयर का कार्य नहीं है? तो कंप्यूटर से डाटा को रिकवर करना मेलवेयर का कार्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर 132, निम्न में से कौन सा मेलवेयर का उदाहरण नहीं है? तो एक एंटीवायरस है जो मेलवेयर का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर 133, विंडो 10 में प्रोग्राम इंस्टॉल करने के लिए क्या-क्या विकल्प हैं? तो विंडो स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, इंटरनेट से भी इंस्टॉल कर सकते हैं, सीडी या डीवीडी से भी इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि ये सभी ऑप्शन सही है, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा विंडो 10 में प्रोग्राम को इंस्टॉल करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 134, दिए गए चित्र में क्या दर्शाया गया है? तो ये इस तरीके का अगर आपके पास पिक्चर आई, इमेज आई, तो इसका मतलब हो गया कि मेल का उत्तर देना है, रिप्लाई, रिप्लाई ऑल, फॉरवर्ड, यानी कि जो हमारे पास मैसेज आया ईमेल के थ्रू उसका हम रिप्लाई भी दे सकते हैं या हम उसे फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, या रिप्लाई ऑल का मतलब जितने से हमें पास आया उन सभी को वापस रिप्लाई देना। तो सही आंसर हो जाएगा मेल का उत्तर देना।
क्वेश्चन नंबर 135, यूजर अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं, स्टैंडर्ड अकाउंट और एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट। क्वेश्चन नंबर 136, इंस्टॉल प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करने के लिए क्या करते हैं? कंट्रोल पैनल के द्वारा और सेटिंग ऐप के द्वारा, दोनों ऑप्शन से हम कोई भी जो ऐप होता है उसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 137, आमतौर पर किस प्रकार का ईमेल खाता व्यापार सेटिंग में किया जाता है? तो सही आंसर इसका माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज का। क्वेश्चन नंबर 138, वर्तमान वेब को अपनी फेवरेट की सूची में डालने के लिए कौन सा विकल्प हम यूज करते हैं? तो सबसे पहले हमें क्लिक करना होगा फेवरेट पे, फिर ऐड टू फेवरेट, यानी कि किसी भी वेबसाइट को हमें फेवरेट में डालने के लिए फेवरेट पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद में ऐड टू फेवरेट पे क्लिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 139, OTP का पूरा नाम क्या है? तो सही आंसर इसका one time password. Question number 140, राज ई ज्ञान पोर्टल पर पहुंचा जा सकता है। तो इसकी सही ऑफिशियली इसकी जो वेबसाइट है वो H T T P slash E Gyan dot Rajasthan dot G O V dot I N, यानी कि ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 141, ई कॉमर्स के लाभ हैं, सुविधा भी है, पैसे की बचत भी है, उत्पादों की श्रृंखला भी है, यानी कि सभी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ई कॉमर्स के सारे ये बेनिफिट हैं। क्वेश्चन नंबर 142, जीपीएस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली है। तो सही ऑप्शन इसका R A A S. Question number 143, S S O web portal के माध्यम से दी जाने वाली ई मित्र सेवाएं हैं बिजली पानी बिल भुगतान, मूल निवास प्रमाण पत्र, रोजगार विभाग में पंजीकरण या उपरोक्त सभी। तो ये सारी फैसिलिटी हमें एसएसओ की वेब पोर्टल पर मिल जाती है। तो सही आंसर हो जाएगा इसका डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 144, आईओएस, विंडोज फोन और एंड्रॉयड का अभिप्राय है। तो यानी कि ये सभी है जो मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार है। क्वेश्चन नंबर 145, एसएसओ का मुख्य उद्देश्य है ग्राहक संतुष्टि को बेहतर करना, सहायता डेस्क लागत को कम करना, उत्पादकता को बढ़ाना या उपरोक्त सभी। तो यानी कि ये सभी ऑप्शन है जो एसएसओ के मेन टारगेट है। इनका काम होता है भी ग्राहक को ज़्यादा से ज़्यादा संतुष्टि देना, सहायता डेस्क लगाना और काम करना और उत्पादकता को बढ़ाना। क्वेश्चन नंबर 146, रेलवे पीएनआर नंबर की संख्या होती है। तो 10 डिजिट की जो पीएनआर नंबर होता है रेलवे टिकट का वो 10 डिजिट का होता है। क्वेश्चन नंबर 147, कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या स्क्रीन के नाम से जाने जाते हैं। तो सही आंसर इसका रेजुलेशन। क्वेश्चन नंबर 148, डिजिटल सिस्टम में सबसे छोटा यूनिट कौन सा है? तो सबसे छोटा जो यूनिट होता है वो बिट होता है। क्वेश्चन नंबर 149, HTML का प्रयोग के बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो HTML का प्रयोग है जो वेब पेज को डिजाइन करने के लिए किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 150, 3D printer का उपयोग क्या है? तो 3D का उपयोग है भौतिक सुविधाओं, भौतिक वस्तुओं का निर्माण करता है 3D printer. तो दोस्तों ये थे RSCIT की बुक्स में से सभी लेसन में से सेलेक्टेड किए गए 150 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कर देना, क्योंकि हर एक एक क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप इस वीडियो को कोशिश करें दो या तीन से बार ज़्यादा इसे देख भी सकते हैं। हर क्वेश्चन आपको RSCIT की पास कराने के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर जरूर कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।